अस्सलाम वालेकुम। आज कुक विद fataz में आप लोगों के साथ शेयर करूंगी chonge banane ki recipe। तो इसे कैसे बनाते हैं वो बताऊंगी। और अगर आप मेरे channel पर नए हैं तो मेरे इस channel को subscribe ज़रूर कर लें और साथ ही बेल के आइकन पर भी क्लिक कर लें ताकि आप तक मेरी वीडियो की अपडेट जल्द से जल्द मिल सकें और आप इसे फ़ौरन देख पाएँ। तमाम मुसलमानों को मेरी तरफ से नए साल की बहुत सारी मुबारकबाद। तो अल्लाह से यही दुआ है कि ये साल हमारे लिए बहुत सारी खुशियाँ लेकर आए और बहुत अच्छे से गुज़रे ये साल। अल्लाह से यही दुआ है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर गैस ऑन कर लिया है और दो बड़े चम्मच ग्राम में मापेंगे तो आप ये 25 ग्राम शक्कर है तो इसमें ऐड कर दिया है मैंने। और यहाँ पर तकरीबन एक कप जितना पानी ऐड कर दिया है। तो इसका सिरप बना लेते हैं। तो चलिए इसे मिक्स कर लेते हैं। तो ये थोड़ी सी हार्ड हो जाती है पानी ऐड करने के बाद, तो इसे थोड़ा सा मिक्स कर लीजिएगा। तो इसे मीडियम फ्लेम पर रखकर मैं इसे अच्छे से पका लूँगी, ठीक है। तो इसे पकने के लिए रख देते हैं। तो चलिए तब तक चेक दूसरा काम कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पर रख चुकी हूँ और चलते हैं दूसरे प्रोसेस पर। तो यहाँ पर मैंने आटा ले लिया है जो कि गेहूं का आटा है, दो कप आटा है ये। तो इसमें थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे और एक बड़ा चम्मच जितना तेल ऐड कर लेते हैं। तो इसका एक अच्छा सा डो रेडी कर लेंगे पानी ऐड करते हुए। तो यहाँ पर पानी ऐड कर दिया है मैंने। तो इसका एक सॉफ्ट डो रेडी कर लेते हैं। तो जल्दी से इसे मिक्स कर लेते हैं। तो वहाँ पर मैंने शुगर सिरप मीडियम फ्लेम पर रखा हुआ है, आप इसमें चम्मच चलाते रहिएगा, ठीक है। तो तब तक मैं यहाँ पर डो रेडी कर रही हूँ, वो बनकर रेडी हो जाएगा तब तक। तो चलिए डो रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसका अच्छा सा डो रेडी कर लिया है, जैसे कि आप देख सकते हैं सॉफ्ट डो रेडी हो चुका है। तो चलिए इसे एक साइड पर रख देते हैं। तो यहाँ पर मैं एक साइड पर रख देती हूँ। तो चलें वो बताती हूँ जो कि शुगर सिरप कैसा बना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, एक चम्मच में लेकर आप इस तरह से टच करके देखें, थोड़ा सा चिप चिप हो रहा है, तार बन रही है, बस इतना काफ़ी है। गैस ऑफ कर लेते हैं। तो यहाँ पर से मैं उतार दिया है ये भगोना और यहाँ पर तवा रख दिया है। तो चलिए यहाँ पर मैंने एक पोर्शन ले लिया है पेड़ा और इसकी एक रोटी रेडी कर ली है। एक फोक ले लिया है, इसके डिज़ाइन रेडी कर लेते हैं। इस तरह से मैं इस फोक को चुबाकर डिज़ाइन कर लूँगी, ताकि ये इसलिए करना है हमें जो शुगर सिरप है वो इसमें लगे। तो इस तरह से मैं इसमें सुराखें डाल रही हूँ चम्मच से। तो इस तरह से डिज़ाइन रेडी हो चुका है, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो तवे पर ऐड कर लेते हैं।
तो तवे पर ऐड करने के बाद थोड़ी देर हमें इसे पकने के लिए छोड़ देना है। मैं साइड से इसके तेल ऐड कर दिया है ताकि ये चिपक ना जाए, इसलिए। तो इस तरफ़ से हमें बबल्स आ रहे हैं तो ये बिल्कुल थोड़ा सा पक रही है। इस तरह से हमें इसे हटाते हुए इसे सेक लेना है। तो चलिए इस तरफ़ से ये अच्छे से थोड़ा सा तो सीख चुकी है तो हम इसे इस तरह से प्रेस करके सेक लिया है तो पलटा देते हैं। इस तरह से आप जिस तरह नॉर्मल रोटी को सेकते हैं उसी तरह से सेक लीजिए। तो इस तरह से प्रेस करते हुए कच्चापन नहीं दिखना चाहिए, इस तरह से सेक लीजिएगा। तो चलिए इसे सेक कर निकाल लेते हैं। तो बिल्कुल अच्छी तरह से ये सिक चुकी है, अच्छे से ब्राउन स्पॉट्स आ चुके हैं तो इसे निकाल लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर निकाल लिया है और जो है शुगर सिरप इसके ऊपर ऐड कर रही हूँ। तो ठंडा हो चुका है थोड़ा सा शुगर सिरप। ठंडा होने के बाद थोड़ा सा गाढ़ा हो जाएगा तो आप इसे देखकर यूज़ कीजिएगा। अगर बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाए तो थोड़ा सा गर्म करके यूज़ कीजिए। तो यहाँ पर मैं शुगर सिरप ऐड कर चुकी हूँ। तो यहाँ पर मेरे पास जो है ये कोकोनट है खोपरा जिसे मैं अच्छे से बारीक ग्रीट करके रख लिया था, वो इसके ऊपर ऐड कर दूँगी, इसे अच्छे से लगा दूँगी। शुगर सिरप में ये अच्छी तरह से चिपक जाएगा, जिस तरह से आपको दिख रहा है। तो चलिए इसे प्लेट में सर्व कर देते हैं। तो चलिए सर्व कर दिया है मैंने। तो इसी तरह से आप दूसरी रोटी को भी सेक लीजिएगा और यहाँ पर मैंने सेक कर निकाल लिया है तो इसे भी थोड़ा सा शुगर सिरप लगा देंगे। पहली रोटी की तरह ही। तो थोड़ी देर होने पर शुगर सिरप हार्ड हो जाता है तो आप थोड़ा सा गर्म कर कर यूज़ कर लीजिएगा। तो चलिए इसके ऊपर ऐड कर दिया है मैंने और यहाँ पर थोड़ा सा फैला लेते हैं इस तरह से। थोड़ा सा फैला लेने के बाद कोकोनट ऐड कर लेते हैं। खोपरे को इस तरह से ग्रीट कर लीजिएगा बारीक और इसके ऊपर शामिल कर दें। तो हो चुका है दो रोटी रोटी बनकर रेडी हो चुके हैं, chonge बनकर रेडी हो चुके हैं। तो चलिए इसे डिश आउट कर लेते हैं। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आई होगी। पसंद आई है तो मुहर्रम का आगाज़ हो चुका है तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, अपने फैमिली में अपने बच्चों को ज़रूर दें, उन्हें बहुत पसंद आएगी ये रेसिपी। तो चलिए जाने से पहले ये कहूँगी कि मेरे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल के आइकन पर भी क्लिक कर लें। आप मुझे Instagram और फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं तो आप मुझे वहाँ पर ज़रूर फॉलो करिएगा। और तो चलिए चलती हूँ, फिर एक नई रेसिपी लेकर आऊँगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।